Very very good evening to all of you. तो national income में को मैंने जो है इसके टॉपिक्स को चैप्टर में डिवाइड किया है। जैसे कि चैप्टर नंबर वन में मैंने आपको टाइप्स ऑफ गुड्स के बारे में बताया था और वहीं पर मैंने आपसे intermediate goods and final goods के ऊपर डिस्कशन किया था और उसमें हमने डिफरेंशिएट भी किया। तो हम टाइप्स ऑफ गुड्स को जो चैप्टर नंबर मैंने वन रखा था, अब चैप्टर नंबर टू जहां पर आप स्टॉक एंड फ्लो और आप सर्कुलर फ्लो के बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले आप आपके सामने जो है चैप्टर टू जो कि आपके सर्कुलर फ्लो और आपके पास पे इनकम फ्लो के बारे में आप यहां पर समझेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है कि what is the meaning of stock. Stock का मीनिंग क्या है, स्टॉक किसे कहते हैं। देखिए, हर एक वो चीज जिसको आप एक पॉइंट ऑफ टाइम पर मेजर हो सकता है, कर सकते हैं, मतलब कि जिसको काउंट करने के लिए, जिसका मेजरमेंट के लिए आपको कोई लंबे समय अवधि की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर आप उसको कैलकुलेट कर सकते हो, उसको हम बोलते हैं स्टॉक। हर एक चीज जिसको पॉइंट ऑफ टाइम पर कैलकुलेट किया जा सके वो क्या है, वो स्टॉक है। अब सवाल ये कि सर पॉइंट ऑफ टाइम क्या है, तो पॉइंट ऑफ टाइम दो चीज होती है, एक होता है पॉइंट ऑफ टाइम, एक होता है पीरियड ऑफ टाइम। तो पॉइंट ऑफ टाइम क्या है, मतलब जिसमें आपको जो है एक क्षण लगे और आप बता दो, क्लियर है। और एक पीरियड ऑफ टाइम का मतलब क्या हो गया, जिसमें कुछ समय अवधि लगेगा। आप बोलोगे सर मुझे पांच मिनट दो इसके लिए, सर मुझे इसमें एक दिन दीजिए, सर मुझे दो दिन दीजिए इसके लिए। तो एक पीरियड ऑफ टाइम की आपको आवश्यकता है, उसे हम पीरियड ऑफ टाइम कहेंगे, जिसमें एक समय की नीड है। बट एक पॉइंट ऑफ टाइम किसी क्षण आप बता दो उस चीज को। तो ऐसी कोई भी गुड्स, कोई भी कमोडिटी जिसका मेजरमेंट एक पॉइंट ऑफ टाइम पर हो सकता है, उसको हम स्टॉक कहते हैं। तो जाहिर सी बात है उन चीजों का, उन चीजों का कैलकुलेशन एक पॉइंट ऑफ टाइम पर हो सकता है जिसको ऑलरेडी पूरी तरीके से डेवलप किया जा चुका है। जो अभी हो रहा है उसको तो आप मेजर कर ही नहीं सकते एक पॉइंट पे, लेकिन जो ऑलरेडी हो चुका है उसको आप क्या कह सकते हो, उसको आप एक पॉइंट ऑफ टाइम पर मेजर कर सकते हो। जैसे मैं आपसे पूछूं कि आपके अकाउंट में कितने पैसे पड़े हुए हैं, तो इसके लिए आपको एक पॉइंट ऑफ टाइम की ही नीड है। आप फट से नहीं बता देंगे जी मेरे अकाउंट में इतने रुपए पड़े हुए हैं। तो आपके अकाउंट में जो पैसा है, जो बैलेंस है, वो आपका स्टॉक के अंदर आएगा। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि इस मंथ में आप कितना कमाने वाले हैं या इस मंथ की आपकी इनकम क्या होगी, तो आप बोलोगे सर ये तो इस मंथ के एंड पे ही जाके पता चलेगा कि इस मंथ की इनकम क्या होगी, क्या ओवर टाइम लगेगा, क्या इंसेंटिव रहने वाला है, क्या ऑफ होने पे कटेगा, ये तो मंथ के एंड में पता लगेगा। तो आप मुझे एक महीना दीजिए, फिर मैं आपको बता पाऊंगा या बता पाऊंगी कि भैया कितना सैलरी है मेरी। तो ये जो सैलरी है ना, ये आपका क्या हो गया, जिसको कैलकुलेट करने में एक पीरियड का रिक्वायरमेंट है तो उसको फ्लो कहते हैं, और जिसको कैलकुलेट करने में एक पॉइंट ऑफ टाइम की नीड होती है उसको हम स्टॉक कहते हैं। ये चीज क्लियर हुई? तो पता लगा आपको स्टॉक क्या है, फ्लो क्या है।
फॉर एग्जाम्पल यहां पर देखें, जैसे आप किसी चीज का कितना प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो प्रोडक्शन में तो आपको जो है किस चीज की रिक्वायरमेंट है, एक टाइम ऑफ पीरियड का, कि एक टाइम दीजिए पता लगेगा कितना प्रोडक्शन हुआ है। तो ये क्या है आपका, ये फ्लो हो गया। तो क्या कह रहा है, stock variable refer to that, stock variable refers to that variable which is measured at the particular point in time. जिसको किस पर मेजर कर सकते हैं हम, जिसको हम एक पॉइंट ऑफ टाइम पर मेजर कर सकते हैं। तो यहां पर इसके लिए जो है ये इंपॉर्टेंट है, point of point in time, ये मेजर है। तो जब भी अपना आंसर लिखें तो आप कोशिश कर सकते हैं कि वहां पर जो मेन मेन बातें हैं वहां पर आप अंडरलाइन करके चलेंगे तो आपके मार्क्स और ज़्यादा चार पांच नंबर तो आप गेन कर जाओगे अपने नॉर्मल मार्क्स से। ऐसा करने से पेपर इन बातों को ध्यान रखा करें आप। For example, stock of goods in the godown as on thirty first January two thousand twenty one. तो आपके पास में यहां पर क्या है, it means stock variable are not time dimensional. Stock को कैलकुलेट करने के लिए किसी टाइम ऑफ पीरियड की डायमेंशनल की नीड नहीं है, एक अवधि की जरूरत आवश्यकता नहीं है। क्लियर है? तो स्टॉक किस क्या है, जिसको एक समय बिंदु पर मापा जा सके। ऐसी कोई भी वस्तु जिसकी मात्रा को एक समय बिंदु पर मापा जा सके, उसके लिए किसी प्रकार के समय अवधि की आवश्यकता ना हो, उस प्रकार की वस्तु को हम स्टॉक कहेंगे। Some more example of stock variable are national wealth, national capital. हमारी नेशनल वेल्थ क्या है, ये हमारे नेशंस को पता रहती है। क्लियर है? National capital, money supply etcetera. Money supply जैसे कि हमें पता है कि हमारे इकोनॉमी में कितने लाख करोड़ रुपए की मनी की सप्लाई है। जैसे कि लॉकडाउन जब आ, नोटबंदी के जब दौर था तो उसमें जैसे ही नोटबंदी हुआ तो मीडिया में ये बात आ गई थी एकदम से कि इतने लाख करोड़ रुपए को आप कैसे बदल देंगे। तो कहीं ना कहीं हमें बात पहले से ही मालूम थी, एक पॉइंट ऑफ टाइम की नीड थी। क्लियर है? तो ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं आपके, ये स्टॉक के आपके एग्जाम्पल हैं। What is the meaning of, ये भी आपका बेस बन रहा है। अभी जो आपके मन में सवाल जरूर होगा, पेपर में सवाल किस तरीके से आते हैं, बिल्कुल अलग सवाल जो आपने पहले नहीं पढ़े वो सवाल आपके पेपर में आएंगे। लेकिन वो सवाल करने के लिए भी आपको थोड़ा सा ये चीज़ों को समझना होगा, पहले इन बेसिक को समझना होगा, ताकि जब वहां पर आपके पास में वोकेबलरीज आए या वर्ड आए तो उसको आप कनेक्ट कर पाओ कि चीज़ें क्या है। आप आंसर को पढ़ेंगे तो आपको बार बार फाइनल गुड्स, इंटरमीडिएट गुड्स बीच में लिखा हुआ आएगा, तो आपको पढ़ने से, रीडिंग करने से समझ में आएगा कि भैया ये क्या चीज़ है, क्योंकि इसके बारे में पहले आपको बताया गया है। तो जो आपके वर्ड्स हैं उसको मैं समझा रहा हूँ कौन सी चीज़ क्या होती है। What is the meaning of flow?
फ्लो क्या है? वो फ्लो मतलब जो अभी फ्लो में है, जो अभी चल रहा है, या फिर जिसको मेजरमेंट के लिए एक पीरियड ऑफ टाइम की नीड होगी, उसको हम क्या बोलेंगे? उसको हम फ्लो बोलेंगे। तो flow variable refer to to that variable which is measures over period of time. एक टाइम की आवश्यकता होती है। For example production of a goods during the month, कि इस मंथ में कितना प्रोडक्शन होगा जनवरी में, तो जनवरी पूरा एक पीरियड ऑफ टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है। हाँ, अगर होता फाइव फिफ्थ जनवरी तो वो एक पॉइंट ऑफ टाइम की बात कर रहा है, बट जनवरी क्या हो गया आपका, पूरा का पूरा एक महीना हो गया, पूरा एक पीरियड ऑफ टाइम की बात कर रहा है। तो आप किसी गुड्स को अगर आपको स्टॉक कहना है या फिर आपको फ्लो कहना है तो उसके टाइम डायमेंशनल को चेक किया करो आप। आप गुड्स को देख करके आप नहीं कह सकते हैं, कई बार टाइम डायमेंशनल गिवन होता है। 2021 birth rate in the year 2020, clear है? तो 2020 ये तो आपके जो टाइम डायमेंशनल है ये पूरा एक साल लेकर के चल रहा है ना आपका, तो ये भी क्या है आपका, जब एक टाइम एक ड्यूरेशन को लेकर के चल रहा है, बोल रहा है इस ड्यूरेशन की बात कर रहा है, तो वहां पर वो चीज क्या हो जाती है आपके, आपके लिए वो फ्लो हो जाती है। National income in the year 2022 are flow variable. अगर national income का कोई एक डेट दे देता, क्लियर है, तो वो मेरे लिए क्या हो जाता, वही चीज मेरे लिए स्टॉक में कंसीडर हो जाती। लेकिन 2020 तो कभी भी एक टाइम डायमेंशनल की बात कर दे तो ये हमारे पास में क्या होगा, ये हमारे पास में फ्लो होगा। The period of time could be a day. Period of time किसे कहते हैं? A day, a week, a year etcetera. It means flow variable are time dimensional as they are measured for a period of time. अब यहां पर स्टॉक एंड फ्लो के अंदर डिफरेंशिएट अगर हम करते हैं तो क्या डिफरेंशिएट करेंगे? तो आप भी समझ चुके हैं मीनिंग में कि स्टॉक को एक पॉइंट ऑफ टाइम में मेजर किया जाता है, तो लिख रखा है stock variable refer to that variable which is measured at particular point of time. और फ्लो के बारे में आप समझ चुके हैं जिसके लिए क्या चाहिए, एक पीरियड ऑफ टाइम चाहिए। तो flow variable refer to that variable which is measured over a period of time. Time dimensional, तो इसमें कोई टाइम डायमेंशनल की नीड नहीं है, तो क्या है, it does not have a time dimensional, it has a time dimensional, ठीक है, magnitude can be measured over a period of time. Nature of concept, ठीक है ना, it is a static concept और it is a dynamic concept. देखिएगा जो चीज ऑलरेडी कैलकुलेट हो चुकी है, जिसका काम जो कि जो कि काउंटेबल है, उसको हम स्टैटिक कंसेप्ट कहते हैं। लेकिन जो चीज प्रोसेस में चल रही है, आगे उसमें चेंजेस आ सकते हैं, या जिसको टाइम डायमेंशन की नीड होती है उसको हम डायनामिक कंसेप्ट कहते हैं। एग्जाम्पल प्रोडक्शन ऑफ स्टॉक का, production of India as the thirty first March fourteen. देखिए मैंने इससे पहले प्रोडक्शन को फ्लो में एग्जाम्पल में लिखा है ना, आपने देखा भी मैं प्रोडक्शन के बारे में क्या कहा था, फ्लो कहा था।
यहां पर मैं फ्लो के एग्जांपल में लिख रहा हूं, ठीक है, लेकिन यहां पर मैंने फ्लो कह दिया और यहां पर मैंने इस, इसी प्रोडक्शन को किसमें लिख रहा हूं मैं, स्टॉक में। बताइए ऐसा क्यों? क्योंकि वहां पर एक पीरियड ऑफ टाइम के बारे में बताया हुआ था और यहां पर एक पॉइंट ऑफ टाइम बताया गया है। Total number of Maruti car in Delhi, यहां पर टाइम डायमेंशन में डिस्कशन नहीं है, लेकिन दिल्ली में कितनी मारुति कार है ये मारुति कार कंपनी को आप उससे पूछेंगे, आप आरटीआई लगाएंगे तो वो आपको बता देगा कि भैया हमारी दिल्ली के अंदर इतनी मारुति कार है, ठीक है ना। वो ये नहीं बोलेगा अभी ठहर जाओ एक साल, रोड पे अभी निकलते हैं, गिनने के लिए बैठते हैं, फिर बताएंगे कितना रहेगा। डेटा उनके पास में ऑलरेडी होता है कि भैया हमारे दिल्ली में कितनी मारुति कार हमने अपनी सेल करी है। क्लियर है? National wealth, quantity of wheat stored, जो चीज स्टोर्ड हो चुकी है उसको हम एक पॉइंट ऑफ टाइम पर मेजर कर सकते हैं। और इसी तरीके से मारुति कार मैन्युफैक्चर्ड ड्यूरिंग, यहाँ पे एक टाइम डायमेंशनल गिवन होना चाहिए था। नंबर ऑफ बर्थ ड्यूरिंग, ये देखिए यहाँ पे एक टाइम डायमेंशनल दिया हुआ है ना आपके पास में, ठीक है। national income, ये क्या है यहाँ पर आपके पास में, आपकी नेशनल वेल्थ और national income दो अलग अलग चीज है। नेशनल वेल्थ की हमारी संपत्ति कितनी है, अब हमारे राष्ट्र को पता है कि हमारी राष्ट्र संपत्ति कितनी है, अगर उनसे पूछे बता देंगे। लेकिन इस साल का अगर आप national income पूछेंगे ना तो वो पूरा साल जब एंड होगा थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च, तभी पता लगेगा कि हमारा जो है फाइनेंशियल ईयर में हमने कितनी इनकम हमारे रेजिडेंशियल लोगों ने अर्न करी है। अभी तो हम कमाई कर ही रहे हैं ना, तो इसलिए हमारे पास में ये किस में आ गया, फ्लो में हो गया। अब आपके पास में जैसे कि amount of bank deposit as thirty first March two thousand eight, तो बताइए इस एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग एक पॉइंट ऑफ टाइम है ना, तो क्या हो गया ये आपका, ये आपका स्टॉक हो गया। तो इस तरीके से आप स्टॉक एंड फ्लो को कैटेगराइज आप यहां पर कर सकते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल लिखे हुए हैं। हाँ जी, चलिए, ट्रू फॉल्स मैंने इसलिए नहीं करवाया क्योंकि ट्रू फॉल्स के अंदर ना कुछ क्वेश्चन आपके किसके ऊपर है, ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चन भी मैंने स्किप करें, क्यों करें, क्योंकि उसमें कुछ रियल फ्लो नॉमिनल फ्लो के ऊपर सवाल थे, ठीक है। लेकिन अभी आपको मैंने पढ़ाया नहीं रियल फ्लो नॉमिनल फ्लो या मनी फ्लो, तो इसलिए मैंने उसको स्किप कर दिया। पढ़ा करके वापस फिर उसको जाके हम जो है ट्रू फॉल्स को चेक करेंगे, ठीक है। तो आप देखिए how many types of circular flow, तो सर्कुलर फ्लो का आपका जो कॉन्सेप्ट जो आपका आपने पीछे पढ़ा है, ट्वेल्थ क्लास में आपने पढ़ा था, शायद आप तो, तो आपको याद भी नहीं होगा कि आपने पढ़ा भी था या नहीं पढ़ा था, लेकिन फिर भी जिनको याद है तो मैं आपको बता बता देता हूं। वहां पर क्लोज इकोनॉमी मॉडल आपने पढ़ा था, जहां पर दो ही सेक्टर थे, फ्लो। फ्लो का मतलब एक जगह से जाना, एक जगह से निकलना और दूसरी जगह पर पहुंचना, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम फ्लो कहते हैं। मेरी बात समझे? क्लियर है? जैसे ये कुछ चीजें जा रही है ना, इसको हम क्या कहेंगे? फ्लो कह रहे हैं। पानी में भी आप देखते हो ना, पानी के भी धारा को क्या बोलते हैं हम? भाई इसका फ्लो तेज है, यही तो बोलते हैं। फ्लो मतलब जो चीजें जा रही है, कहीं पहुंच रही है, उस चीज को हम फ्लो कहते हैं। तो बेसिकली फ्लो जो है हमारे पास में, सबसे पहले हमने जो ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा था, जो कि आपके सिलेबस में अभी भी डाला हुआ है, वो क्लोज इकोनॉमी मॉडल डाला हुआ था। क्लोज इकोनॉमी मॉडल कौन सी इकोनॉमी मॉडल होती है? जिसमें सिर्फ और सिर्फ दो ही सेक्टर को रखा जाता है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ दो ही सेक्टर को रखा जाता है। एक रखा जाएगा आपका हाउस होल्ड और एक रखा जाएगा फर्म। दो ही सेक्टर है इकोनॉमी में मान के चलते हैं। लेकिन ऐसा है नहीं इकोनॉमी में सिर्फ हाउस होल्ड है। मैं मानता हूं कि सारे आपके मेरे सारे परिवार हैं, हाउस होल्ड है ही, मैं मानता हूं फर्म भी हैं, जहां पर मेरे पिता आपके पिता काम करने जा रहे हैं, फर्म भी हैं, दोनों। लेकिन सिर्फ दोनों ही नहीं है, दो से ज्यादा है। एक गवर्नमेंट सेक्टर भी है, ठीक है ना, एक फॉरेन सेक्टर भी है, बाहर से भी चीजें आती हैं, बाहर भी चीजें फ्लो होती हैं, गवर्नमेंट के थ्रू भी चीजें आती हैं और गवर्नमेंट पे भी चीजें जाती हैं। क्लियर है? हाउस होल्ड पे भी आती है, हाउस होल्ड पे भी जाती है। तो बहुत सारे सेक्टर्स हैं, लेकिन जहां पर सिर्फ दो ही सेक्टर पे चर्चा कर दे, किस किस पे, एक हाउस होल्ड पे डिस्कशन कर दे, किस किस पे डिस्कशन कर दे, एक हाउस होल्ड पे जहां पर सिर्फ दो ही सेक्टर हो, हाउस होल्ड, ठीक है, एक ये सेक्टर हो और एक फर्म, जहां पर सिर्फ दो ही सेक्टर है ना, तो उस इकोनॉमी मॉडल को हम क्या बोलते हैं? क्लोज इकोनॉमी मॉडल कहते हैं। अब देखिएगा फ्लो कैसे होता है, इस बात को आप जरा समझने की कोशिश कीजिए। एक समय मान के, अब मान के चलिए कि हमारे इकोनॉमी में पैसे नाम की कोई चीज नहीं है, और एक समय था भी ऐसा, हजारों साल पहले जब मुद्राएं या फिर जब मनी नहीं था, तो आपको पता है कि बार्टर सिस्टम हुआ करता था, मतलब कि वस्तु विनिमय प्रणा, जो है प्रणाली चला करती थी, वस्तुओं से वस्तुओं का आदान प्रदान हुआ करता था। मेरे पास जो चीज या फिर मेरे खेत में जिन चीज का पैदावार होता है मैं उसको उगा रहा हूं, लेकिन मेरी सारी आवश्यकता तो उस जमीन से नहीं हो सकती है, कुछ चीजें ऐसी भी चाहिए जो कि शायद मेरे खेत में मैं नहीं उगा सकता हूं, लेकिन अगर किसी की और के खेत में वो चीजें उगती हैं तो मैं उसके पास जाऊंगा और उससे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि भैया आप मुझे इसकी आवश्यकता आप दे दीजिए, तो बोलेगा भाई मैं आपको दे तो दूंगा, मुझे फायदा क्या मिलूंगा, मेरे पास में चीज़ें मैं आपको दे देता हूँ। अगर सामने वाले को मेरी चीज़ की नीड हुई तभी वो डील करेगा, अदरवाइज वो डील क्यों करेगा। अब किसी वेजिटेरियन के पास जाकर मुर्गा लेके चला जाऊं मैं, भैया मुर्गा ले लीजिए मुझे चीनी दे दीजिए, बोलेगा भाई मैं क्या करूंगा इस मुर्गे का, तो उस समय एक बड़ी समस्या थी बार्टर सिस्टम में। मैं भी बार्टर सिस्टम में लेकर के नहीं जा रहा हूं, पर आप मान के चलिए उस दौर में या फिर आज के दौर में मैं बात करूं, इस समय आप पैसे को भूल जाइए, क्योंकि दोनों एंगल से देखना जरूरी है कि फ्लो जो है ना गुड्स का भी होता है हमारी इकोनॉमी में और फ्लो जो है पैसे का भी होता है हमारी इकोनॉमी में। दोनों चीज़ों का फ्लो चलता है। पैसे को मैं इस समय अवॉइड कर रहा हूं, आप सिर्फ गुड्स के फ्लो पे ध्यान रखिएगा। सबसे पहले क्या होता है, अगर मैं गुड्स के फ्लो की बात करूं, सबसे पहले क्या होता है कि एक हाउस होल्ड से ही बहुत सारी चीजें फर्मों तक पहुंचती हैं। कोई फर्म ऐसे ही नहीं चल जाती हैं, एक हाउस होल्ड से चीजें जाती हैं फर्म के पास में। हाउस होल्ड से क्या, फर्म के पास जो भी रिसोर्सेज, जो भी संसाधन लगते हैं, आपने फर्म के पास में जो भी संसाधन देखे हैं, जो रिसोर्सेस आपने देखे हैं, वो सारे रिसोर्सेस कहाँ से आते हैं? वो सारे रिसोर्सेस एक हाउस होल्ड से ही तो आते हैं। क्या क्या आ सकते हैं हाउस होल्ड से? एक हाउस कोई भी फर्म लगाए तो जाहिर सी बात है किसी परिवार नहीं लगाया होगा उसको, तो हाउस होल्ड क्या क्या देता है उसको? उसको लैंड देता है, ठीक है, जमीन कहां से आता है? एक हाउस होल्ड से। और क्या देता है उसको? एक हाउस होल्ड से क्या जाता है? कैपिटल जाता है। एक हाउस होल्ड से ही फर्म के पास क्या जाता है? लेबर। और एक हाउस होल्ड से क्या जाता है? एंटरप्रेन्योर। मतलब लैंड मतलब भूमि, कैपिटल मतलब पूंजी, लेबर आप जानते ही हैं, श्रम जिसको आप कहेंगे, और एंटरप्रेन्योर मतलब उद्यम। इसको समझ लीजिए आप, क्योंकि ये आपके लिए नया वर्ड हो सकता है। एंटरप्रेन्योर होते कौन है? वो लोग जो कि रिस्क अफोर्ड को, रिस्क को अफोर्ड करते हैं और रिस्क को लेते हुए व्यापार करते हैं। तो जो एक एबिलिटी है, जो वो कैपेबल है, वो रिस्क को लेकर के काम कर रहा है, उस क्षमता, उस कैपेसिटी को हम उद्यम बोलते हैं। क्लियर है? जैसे एक किसान अगर खेती कर रहा है तो उसके पास में उसका एक रिस्क है कि वो फसल बर्बाद भी हो सकता है, लेकिन तब भी वो इस रिस्क को उठा रहा है और वो खेती कर रहा है ताकि आगे उसको बेचेगा तो प्रॉफिट भी होगा, उसी को ही होगा। तो उस चीज को हम क्या बोलेंगे? उसकी जो एक कैपेसिटी है, जो उसने रिस्क को अफोर्ड करा है, इस चीज को हम क्या बोलेंगे? उद्यम बोलेंगे। ठीक है, एंटरप्रेन्योर बोलेंगे। ठीक है, तो आप देखिएगा एक फर्म के लिए चाहिए क्या होता है? एक फर्म के लिए जमीन चाहिए होता है। जमीन कहां से आता है? क्या अपने आप ही जैसे जंगल में पेड़ उगाते हैं, क्या अपने आप ही कहीं पर फर्म उगाता है क्या? नहीं, उसको लैंड भी किसी हाउस होल्ड से ही जाता है। तो क्या लेबर अपने आप ही, लेबर का कहीं मन नहीं लग रहा टाइम पास करने के लिए आज काम करने फर्म में पहुंच गया, ऐसा होता है क्या? वो लेबर भी कहां से जाता है? एक हाउस होल्ड से ही जाता है।
आपके पिता, मेरे पिता जो काम पर आज जा रहे हैं किसी फर्म के पास में, तो वो कहाँ से जा रहे हैं? वो एक हाउस होल्ड ही तो दे रहा है उनको। उसके बाद कैपिटल, जैसे मुकेश अंबानी जी पैसा लगा रहे हैं, कोई पैसा लगा रहे हैं, मैं पैसा लगा रहा हूँ, कोई पैसा लगाए, वो जो पैसा हम लगा रहे हैं वो कहाँ से, एक हाउस होल्ड ही तो अपना पैसा लगाता है। और आपका एंटरप्रेन्योर जो एक रिस्क लेने वाला इंसान है वो कहाँ से निकल के सामने आता है? एक हाउस होल्ड से तो निकलता है। अगर आज अंबानी रिस्क लेता है, अंबानी अडानी है, ये कहाँ से निकल के आए? एक परिवार से में जन्म हुआ, एक परिवार से तो निकल करके आए हैं। तो सबसे पहले आप है ना, आप हाउस होल्ड में आप जितने भी परिवार है, चाहे अंबानी का परिवार हो, मेरा, आपका, आप सभी को आप एक चीज मान के चलें, पूरा एक परिवार है ये, ठीक है ना। जितने अलग अलग फॉर्म है सबको अलग अलग मत देखिए, सब फॉर्म को मान लीजिए आप एक फॉर्म है। तो सारे लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम जो है ना शॉर्ट्स में, बार बार इतना लंबा चौड़ा नहीं बोलेंगे, इसको हम है ना शॉर्ट्स में बोलेंगे फैक्टर, ठीक है, फैक्टर सर्विसेज, ठीक है जी, फैक्टर, और इसको हम जो है हिंदी में कारक। क्लियर है जी? क्या बोलेंगे इसको हम? फैक्टर बोलेंगे, इसको हम कारक बोलते हैं इन चीजों को। तो कई बार फैक्टर और कारक, इसको रिसोर्स भी कह सकते हैं आप, लेकिन जनरली आपको यही टर्म्स देखने को मिलेगा, फैक्टर्स बार बार बोलेगा। तो फैक्टर्स का मतलब समझ आइएगा, रिसोर्स की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर की बात ये आपसे कर रहा है। तो ये चीजें पहले कहाँ जाती हैं? ये चीजें पहले जो है एक हाउस होल्ड से निकल करके एक फर्म के पास में जाती हैं। फिर फर्म क्या करता है इन चीजों का, लैंड, कैपिटल, लेबर और एंटरप्रेन्योर का इस्तेमाल करके फर्म क्या करेगा? फर्म इसको जो है किसमें, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज में कन्वर्ट कर देगा ना। क्लियर है? फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज के अंदर इसको फर्म कन्वर्ट करेगा नहीं करेगा, और फिर वो फर्म कन्वर्ट कर करके वापस इसको कहाँ लौटा देगा, हाउस होल्ड पे लौटा देगा। मैं एक साधारण सा एग्जांपल लेता हूँ। आज के टाइम पे सुबह उठा और मैंने साबुन का इस्तेमाल करा, वो साबुन बना, वो वो मैं फर्म से लेकर आया, मतलब मैंने खरीदा है, लेकिन बनाने वाला ही शायद मेरे घर से कोई नहीं गया हो, लेकिन आपके घर से गया हो या तो किसी और घर से कोई गया हो, जो उसका मटेरियल है किसी किसान के यहाँ से गया वो। तो जो भी गुड्स एंड सर्विसेज का हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी मैं कर रहा हूँ एक दिन में, वो सारा का सारा मैं तो नहीं बनाता, मैं तो आपको सिर्फ यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, पढ़ाई पढ़ा पा रहा हूँ, लेकिन इस्तेमाल तो मैं छत्तीस चीज़ों का करता हूँ एक दिन में। तो मतलब क्या है कि एक हाउस होल्ड से फैक्टर सर्विसेज जाती हैं और ये सारी फैक्टर सर्विसेज जो है गुड्स एंड सर्विसेज बनती हैं अपनी अपनी जगहों पर, और ये वापस हम तक वापस लौट कर करके आ जाती हैं। क्लियर है? अब जरूरी नहीं कि मैं जो दे रहा हूं वही चीज मेरे तक लौट के आनी चाहिए, ऐसी शर्त नहीं है। मैंने एक हाउस होल्ड को एक यूनिट माना और मैंने फर्म को भी एक इंडिविजुअल यूनिट माना है। पूरा हाउस होल्ड से सर्विस जा रही है और ये सारे फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज बन करके वापस हाउस होल्ड पे लौट करके आ रही है। हमारे देश में मैं बात करता हूँ इकोनॉमी की, तो हमारी इकोनॉमी में या किसी की भी इकोनॉमी में यही तो होता है।
लोगों को क्यों काम पर होना जरूरी है, सवाल ये है ना भाई। लोगों को अमीर बनाने के लिए तो जब नोट छापने की मशीन है ही हमारे पास में, और नोट जिस कागज पे छापना है वो कागज भी हमारे पास में है ही, तो लोगों को अमीर बनाने के लिए नोट छाप छाप करके नोटों का बंडल बना बना करके दो दो करोड़ सबके दरवाजे के आगे रख देना चाहिए, पाँच पाँच करोड़। हम सुबह दरवाजा खोले तो देखे भैया पाँच करोड़ का थैला है, पड़ोसी में देखे तो भैया उसके पास है पाँच करोड़ का थैला पड़ा है, मतलब सबके पास है पाँच करोड़। जब मशीन है आपके पास में, जब कागज भी आपके पास में है, तो क्यों गरीब कर रखा है इस देश को, पैसे छाप छाप के बांट दो ना। कई बार ऐसे सवाल दिमाग में आते हैं, खासकर उनके पास में सवाल आते हैं जिनके पास में इकोनॉमिक्स नहीं होती है जीवन में, और वो इस सवाल के साथ में शायद अपना जीवन भी बिताते हैं। हाँ, सब ये है कि चलो पैसा आ जाए, लेकिन जो मनी है ना वो कोई गुड्स और सर्विस नहीं है, इस बात को समझना होगा। मनी देखिए खाएंगे तो पेट तो भर नहीं जाएगा, मनी को ओढ़ने से आपकी ठंड भी नहीं रुक जाएगी, मनी से आप नहा भी नहीं सकते, पी भी नहीं सकते। तो मनी ना तो कोई गुड्स है ना तो कोई सर्विसेज है, और जीवन जीने के लिए गुड्स एंड सर्विसेज की रिक्वायरमेंट होती है। मनी क्या है? मनी एक माध्यम है, एक मीडियम है जिससे कि गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो हो सके। अगर मैं आज किसी से गुड्स सर्विसेज मांगूंगा ऐसे ही जाकर के तो भगा देगा, क्या है भाई, क्यों, चलो नहीं है, वही मनी लेकर के जाऊंगा तो वो दे देगा बड़े प्यार से। तो मतलब क्या है, ये एक, अगर आज मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आपको मैं सेवा दे रहा हूं, यहां पर मैं टीचिंग कर रहा हूं, क्योंकि आपने क्या करा, पेड कोर्सेज में आप लोगों ने अपनी फीस सबमिट करा। अब ऐसा तो नहीं है मुझे जिस चीज़ की आवश्यकता है, मैं एक स्वेटर की जरूरत है, मैं बच्चे से बोलूं कि फ़ोन करके एक स्वेटर दिला दे, मैं तेरे बैच में एनरोल कर रहा हूँ, हैं, एक जूते दिला दो, ये दवाई है खांसी की दवाई है, ये सिरप भेज दो, एक टाटा नमक भेज दो। मतलब इस तरीके से तो मैं समझ रहे ना, कुछ चीज़ें ऐसी जो आपके पास आसपास में नहीं भी होंगी तो आप उसकी सप्लाई कहाँ से करोगे। तो मनी होने से क्या होता है कि आप मुझे पैसा दे रहे हैं, मुझे मालूम है उस पैसे का मैं कोई भी इस्तेमाल डायरेक्ट अपने आप को सेटिस्फाइड करने में नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मुझे विश्वास है कि अपने आपके इस पैसे को लेकर के जब मैं बाजार में पहुंचूंगा, जहां पर मेरे को सेटिस्फाइड करने वाली चीज़ें होंगी, वहां पर इस पैसे को पकड़ाऊंगा तो वो भी इसको एक्सेप्ट करेगा, वो चीज़ मुझे दे देगा। तो मनी क्या है? मनी सिर्फ एक्सचेंज का मीडियम ही तो है कि जो आपको चाहिए था वो पैसे दिया, मैंने आपको सर्विस दे दी, जो मुझे चाहिए होगा वहां जाकर के मैं खुद ले लूंगा उस चीज़ को, उसे पैसा पकड़ा दूंगा, उसको जो चाहिए होगा वो आगे पैसा पास करके उस चीज़ को ले लेगा। तो मनी सिर्फ और सिर्फ एक मीडियम है, कोई गुड्स एंड सर्विसेज नहीं है। लेकिन अगर आप इस बात को मानिएगा कि जब सबके पास में पैसा पहुंच जाएगा तो खैर हर कोई तो पूरे देश के बारे में सोचता नहीं है, देश के लिए सोचता नहीं है, हर कोई इंडिविजुअल लेवल पे सोचता है। तो इंडिविजुअल लेवल पर आप खुद सोचिए, आपके पास में दो करोड़ रुपए आ गया तो शायद आप कल काम पर जाना पसंद नहीं करेंगे इंडिविजुअल लेवल पर। आप उस समय ये नहीं सोचेंगे कि देश का क्या होगा, पर्सनल लेवल पर आप काम पे जाना पसंद नहीं करेंगे। ऐसे सिर्फ आपका ही ऐसा व्यवहार नहीं रहने वाला है, ये व्यवहार देश में हर उस इंसान का हो जाएगा जिस तक पैसा पहुंचा है, और जब सब तक पैसा पहुंचा दिया सबका व्यवहार हो जाएगा। किसान भी सोचेगा क्या खेती करने पहुंचे हैं, पैसा तो आ ही गया, हम बाजार से खरीद के खा लेंगे। मैंने भी सोचा कि भाई क्या पढ़ाएं, खैर ऐसा नहीं है, मैं पढ़ाऊंगा तब भी, ठीक है ना। इस दुनिया में बहुत अच्छे अच्छे इंसान भी हैं, तो उसके आप बेफिक्र रहिएगा, मैं तब भी आपको पढ़ाऊंगा। तो ऑफर का लास्ट डेट जा चुका है वैसे आपका। तो यहाँ पर आपके पास में, तो यहाँ पर आपके पास में देश में क्या होगा, इंडिविजुअल लेवल पे सब लोग जो है ऐसा सोचेंगे और कहीं ना कहीं जो है गुड्स एंड सर्विसेज का जो है ना प्रोडक्शन कहीं ना कहीं कम हो जाएगा। अब मैं बाजार में पहुंचा था कि मेरा पैसा तो है, मुझे बाजार से सामान मिल जाएगा, लेकिन बाजार में देखा तो बाजार में सामान ही नहीं पहुंचा। जब बाजार में सामान ही नहीं पहुंचा तो बताइए अगर कुछ थोड़ा बहुत सामान पीछे पड़ा हुआ है तो वो कैसे बिकेगा? क्या वो अब आपको तीस रुपये किलो मिल जाएगा? सब दो दो करोड़ रुपये लेके घूम रहे हैं बाजार में, सामान ढूंढ रहे हैं, कहाँ है भाई? अरे कुछ दिख नहीं रहा है, सब कुछ खा लिया, ना टमाटर ना प्याज। टमाटर प्याज वाले तो अपने घर बैठ गए, और कहीं थोड़ा बहुत मिला तो टमाटर प्याज के आपको तीस बीस रुपये मिल जाएगा, फिर वही आपका जो है ना पचास पचास लाख रुपए मिलेगा। मिलेगा नहीं मिलेगा? अरे भूखे मर रहे हैं यार, जो पैसा क्या करेंगे इसका, लो भाई दो तो इसको। तो महंगाई आएगी, इन्फ्लेशन आएगा, इस बात को समझिएगा। अगर अननेसेसरी सरकार पैसा छाप करके लोगों के जो है जेब में डालती है, क्योंकि भैया प्रोडक्शन तो हुआ नहीं, पैसा तो आ गया, तो पैसा आया, आपके डिमांड तो आ गई, बस जब चीजें बनी ही नहीं, स्केरसिटी आपने बढ़ा दी चीजों की, तो भाई स्केरसिटी बढ़ा दी आपने तो बायर्स में कंपटीशन आ गया कि भैया कौन खरीदेगा कौन खरीदेगा, और प्राइस क्या होगी एकदम से बढ़ गई। चलिए एक की चीज अगर सौ रुपए की हो जाए और दो लोगों को सेटिस्फाइड कर दे तब भी समझ में मुझे आ जाता है, महंगा होने के बाद भी तो वो एक को सेटिस्फाइड करेगा। ये पेन दस रुपए का भी एक के काम आ रहा है और हजार रुपए का हो जाएगा तब क्या दस लोगों के काम आ जाएगा। तो महंगा होने के बाद भी तो सॉल्यूशन नहीं है ना। कहीं सोचो सर महंगा हो रहा है तो होने दो ना, छापते रहो देते रहो लोगों को। अरे भाई नीड्स कहाँ से फुलफिल होगी, तभी तो उतने ही लोगों को सेटिस्फाइड कर पाएगा वो, स्केरसिटी आ गई है। तो अब देश में अकाल जैसी स्थिति पैदा हो जाएगी जहां पर गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो कम हो जाएगा। अब मुझे तो नहीं तो खाने के लिए जो है चीजें मिल रही हैं, ना इलेक्ट्रिसिटी घर पे आ पा रही है, ना तो मुझे कोई लेबर मिल पा रहा है मुझे घर का कंस्ट्रक्शन काम करने के लिए। तो कहीं ना कहीं जो मेरे लाइफ का जो कंफर्ट जोन था, जो मेरे लाइफ जो कंफर्ट में जा रही थी, जो जीवन जीना मेरे लिए आसान हो रहा था, अब वो कठिन हो जाएगा। जब जीवन जीना आसान हो जाता है ना लोगों का, तो इसको इकोनॉमिक ग्रोथ कहते हैं। और जब जीवन जीना कठिन हो जाता है ना लोगों का, संसाधनों का अभाव आ जाते हैं, तो इसी को ही हम जो है बैकवर्ड इकोनॉमी कहते हैं। अब बताइए क्या होगा, इकोनॉमिक ग्रोथ हो जाएगी हमारी या बैकवर्ड इकोनॉमी चली जाएगी? तो ये पैसा एक्स्ट्रा छाप देने से आपने सोचा था कि लोगों को अमीर कर देंगे, लेकिन उल्टा हुआ क्या, और उल्टा जो है गरीब हो गए, बैकवर्ड हो गए, लोगों का जीवन पहले से ज्यादा संघर्ष भरा हो गया। तो इसलिए कोई सरकार के पास मशीन होते हुए भी लोग एक्स्ट्रा पैसा नहीं छापते हैं। इस सवाल का जवाब आपको मिला ही नहीं मिला? क्लियर है? इसलिए देश को आगे बढ़ाने के लिए जरूरी क्या है कि लोगों को रोजगार पे, रोजगार के अवसर बढ़ाए जाएं, क्योंकि रोजगार पे जो आएगा, जो काम पर आएगा, जो श्रेष्ठ मिश्रा पूछ रहे हैं कि इंडिया कब तक एक डेवलप कंट्री हो जाएगी। जब एसोल के बच्चे शुरू से अपनी पढ़ाई करना शुरू कर देंगे ना, जिस दिन इस देश में डे वन से, उस दिन हमारा देश जो है डेवलप कंट्री हो जाएगी। क्योंकि आप at a time exam time पे ही बच्चे कई बार क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। बच्चे डेवलप कंट्री कब हो जाएगी देखिएगा, ये ऐसा नहीं है कि कोई एक पॉइंट ऑफ टाइम होता है कि भैया इस डेट को जो आज़ादी का है, जैसे कि भैया हम आज़ादी ले लेंगे, इसका कोई ऐसा टाइम नहीं होता है। हम जो है डेवलपिंग कंट्री है और धीरे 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 एक टाइम ऐसा ज़रूर आएगा जबकि एम्प्लॉयमेंट काफ़ी अच्छा हो जाएगा, और वो टाइम जब भी आ सकता है जब हमारा पॉपुलेशन कंट्रोल हो। अगर पॉपुलेशन अगर कंट्रोल हो जाए तो रोजगार लोगों को देना, अगर आज दस रोजगार निकल रहे हैं तो पचास तैयार हो रहे हैं उसको करने वाले, तो उसके लिए क्या हो रहा है, बेरोजगारी तो है ही, वो समस्या है ही, भुखमरी है ही, तो ये आपको जो है ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो उसका कोई टाइम ऑफ पीरियड नहीं होता है। हाँ जी, तो खैर मैं इस फ्लो के ऊपर बात कर रहा हूँ, तो इस फ्लो में आपको समझना होगा कि लोगों को काम पर रखने से क्या होगा। उसको देखिए, कभी भी किसी को काम पर रखते हैं तो क्या काम पर रखा और पैसा दे दिया? नहीं, पहले महीना भर काम करवाते हैं फिर उसको पैसा देते हैं, यही होता है ना, काम पर कर रखते हैं तो। तो महीना भर उसने काम करा, तो जैसे ही लोग आएंगे काम पर तो पहले गुड सर्विसेज को प्रोड्यूस करेंगे, फिर पैसा देंगे, फिर बोलेंगे जा बाजार से लेने जा, मिल जाएगा। यही तो होता है ना। तो उससे क्या होता है, स्कैरसिटी डेवलप नहीं होती है। जब पैसा लोगों पे आ रहा है तो प्लस में उससे पहले सामान भी तैयार होकर के बाजार में जा रहा है, तो वो पैसा क्या करेगा, वो सामान को ले, वो सामान वो ले सकता है क्योंकि मार्केट के अंदर अवेलेबल है और उसका लाइफ जो है पहले से बेटर हो जाएगा। इसलिए एम्प्लॉयमेंट के थ्रू लोगों के पास में पैसा डाला जाए, वो एक बेटर जो है सिचुएशन रहती है। तो खैर सर्कुलर फ्लो में मैं आपको ये बता रहा हूं इस समय गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो कैसे होता है। सारे गुड्स एंड सर्विसेज एक फैक्टर सर्विसेज के तौर पर लैंड, कैपिटल, लेबर, एंटरप्रेन्योर एक फर्म के पास जाती है और फर्म इसको क्या करती है, फाइनल गुड्स में कन्वर्ट कर करके वापस इसको हाउस होल्ड को रिटर्न कर देती है। और इसी तरीके से हमारे जो है हमारी नीड, हमारी आवश्यकता वो पूरी हो पा रही है। क्लियर है जी, मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो इसी को ये जो फ्लो है ना, ये क्लोज इकोनॉमी मॉडल है, जहां पर मैंने किसको, मैंने गवर्नमेंट को नहीं लिया, मैंने फॉरेन को नहीं लिया। सरकार भी होती है और फॉरेन भी होता है, लेकिन मैं इसको अलग अलग टॉपिक है, two economy model, three economy model, four economy model है भैया, अलग अलग मॉडल है, लीकेज है, एक एक करके वन बाय वन करके इन सब चीज़ों को समझेंगे। फिलहाल आज टू इकोनॉमी मॉडल को समझ रहे हैं हम। तो इस फ्लो को हम क्या बोलेंगे, इस फ्लो को जो हम रियल फ्लो बोलते हैं, रियल, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको हम रियल फ्लो बोलते हैं। रियल फ्लो मीन्स जहां पे गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो, जहां पे फिजिकल फ्लो की बात करते हैं, इसको आप फिजिकल फ्लो भी बोलेंगे आप। क्लियर है जी, ये समझ में आया आपको?
अभी मनी फ्लो मैंने अक्षय पढ़ाया नहीं है, मैं रियल फ्लो पढ़ा रहा हूं आपको। और रियल फ्लो का मतलब सीधा सा ये है कि एक हाउस होल्ड से लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, मतलब कि भूमि, पूंजी और श्रम और उद्यम, ये एक परिवार से फर्मों तक पहुंचता है। फर्म इन चीजों का इस्तेमाल कर कर करके वो एक गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करती है और उसको वापस वो परिवार के पास में वो चीजें लौट कर के आ जाती हैं। क्लियर है? और इस तरीके के फ्लो को हम क्लोज इकोनॉमी मॉडल में हम जो है टू सेक्टर फ्लो कहते हैं। और जो ये आपके गुड्स एंड सर्विसेज पर फोकस्ड है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम रियल फ्लो कहेंगे। क्लियर है? और इसको हम फिजिकल फ्लो कहेंगे। अगर आप मनी फ्लो की बात करें तो मनी देखिएगा, गुड्स एंड सर्विसेज की मैं शुरुआत कहां से होती है, शुरुआत कहां से होती है गुड्स सर्विसेज में, बताइए। गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो में, रियल फ्लो में स्टार्टिंग कहां से होती है? हाउस होल्ड से निकलता है सामान, फर्म में पहुंचता है, फिर फर्म उसको वापस हाउस होल्ड को करता है। लेकिन मैं बात कर रहा हूं किसकी, मनी फ्लो की। तो मनी फ्लो में मेरे घर में पैसा है, आपके घर में पैसा आता कहां से है? मनी फ्लो में हमारे पास पैसा कहां से आता है? फर्म से। सैलरी मिलती है ना महीने की। तो जैसे कि मान लीजिए फर्म से पैसा कैसे आएगा, आपने क्या करा, आपने फर्म को लैंड दिया, तो फर्म को आपने लैंड दिया तो फर्म आपको बदले में क्या देगी, हाउस होल्ड को रेंट देगी। पैसे की बात कर रहा हूं अब मैं। अगर आपने कैपिटल दिया तो फर्म क्या पे करेगी आपको, इंटरेस्ट। लेबर दिया तो फर्म क्या पे करेगी आपको, वेजेस। एंटरप्रेन्योर दिया तो फर्म आपको क्या देगी? भाई फर्म को ये सब चीजें देने से चीजें मिलती ही नहीं मिलती हैं। तो पैसे की शुरुआत कहां से होती है, कहां से निकलना स्टार्ट होता है पैसा? फर्म से निकलना होता है। तो फर्म पहले क्या पे करती है, rent, interest, wages and profit. किसको? हाउस होल्ड को। हाउस होल्ड इसको क्या करता है, इसको एक्सपेंस कर देता है। किस पे? फाइनल गुड्स पे। हाउस होल्ड इसको एक्सपेंस करता नहीं है, तो वापस वो पैसा कहां पहुंच गया? फर्म के पास दोबारा वो पैसा पहुंच गया। तो आपका जो ये जो मैं पिंक कलर में बता रहा हूं, इसमें मनी के बारे में बात कर रहा हूं, इसको हम मनी फ्लो कहते हैं, समझे? तो रियल फ्लो बेसिकली एक गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो है, एक फिजिकल फ्लो है, जो कि एक हाउस होल्ड से फैक्टर सर्विसेज जाती हैं और बदले में फिनिश गुड्स जो है वो एक हाउस होल्ड पे आ जाती हैं। लेकिन बात करूं मैं मनी फ्लो की, तो एक एक फर्म से हाउस होल्ड को as a rent, as a wages, आपका प्रॉफिट, इस तरह की चीजें आपके पास पे जाती हैं, इंटरेस्ट, और वापस वो उसको गुड फाइनल गुड्स के कंजम्पशन पर हाउस होल्ड खर्च करके फर्म तक पहुंचा देती है। तो जो आप ऊपर वाले देख रहे हो, या फिर मैं कह सकता हूं कि जो आप पिंक लाइन वाले, जो आप येलो लाइन का देख रहे हो आप ऊपर वाला, ये हमारा क्या है, ये हमारा जो है रियल फ्लो है। और जो आप पिंक लाइन का देख रहे हो, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम मनी फ्लो कहते हैं। ये चीज समझ में आपको आई या नहीं आई? कौन सी चीज क्या है भाई, ये बात क्लियर है या नहीं, बताइए जरा। ठीक है, अब थोड़ा पढ़ लेते हैं कि ये क्या कहना चाह रहा है। How many types of the circular flow? तो there are two types of circular flow, एक रियल फ्लो एंड एक मनी फ्लो। ठीक है, आप क्या कह रहे हैं, explain the concept of the real flow, मतलब जहां पर गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो होगा। जैसे देख रहे हैं आप कि क्या हो रहा है कि रियल फ्लो में कहां से स्टार्ट होगा, हाउस होल्ड से, क्या जाएगा, फैक्टर सर्विसेज जाएगा, जैसे land, labour, capital and enterprise. और फर्म क्या करेगी, उसको गुड्स एंड सर्विसेज में कन्वर्ट करके वापस हाउस होल्ड तक पहुंचा देगी। इस फ्लो को हम रियल फ्लो कहते हैं। Real flow refer to the flow of factor factor services from household to firm. कहां से स्टार्ट हुआ, फैक्टर सर्विसेज कहां से, from household to firm, and the corresponding flow of goods and services from firms to household. और फर्म से कहां जा गई, goods and services household. As seen in the diagram, households provide the factor services to the firm which in the term of the providing goods and services to them as the reward for their productive service. Reward में क्या मिल जाता है इसको, गुड्स एंड सर्विसेज मिल जाता है। There are only exchange of goods and services between the two sector without involvement of any money. इसमें कोई मनी का, इसको क्या बोलते हैं, इसको फिजिकल फ्लो भी हम कहते हैं। मेरी बात समझे? Real flow determines the magnitude of the growth process in the economy. For example, when the more factor services are offered to a firm, the volume of the production will be more and its and it speeds up the process of the economic growth. मैंने बताया था ना आपको कि मनी से बात नहीं बनेगी, बात किससे बनेगी, गुड्स एंड सर्विसेज की। तो जितनी ज़्यादा फ्लो होगा उतनी ज़्यादा हमारे जो इकोनॉमी ग्रोथ होगा। तो इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब तो यही होता है ना कि सबका जीवन, सबके पास रहने के लिए अच्छा मकान हो, खाने के लिए अच्छा भोजन हो, पहनने के लिए अच्छे कपड़े हो, सबका जीवन इस तरीके से, अगर सबका जीवन, मैं एक जीवन की बात नहीं करता, तमाम आबादी का जीवन ऐसा हो तो कहीं ना कहीं जो है खुशियां और संतुष्टि भी आएंगी और जीवन जीना आसान हो जाएगा लोगों के लिए। शायद आपके और मेरे साथ में ऐसा ना हो, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि ये सोचते हैं कि भैया कल का राशन कैसे आएगा, जो बीमार है सोचते हैं यार इसका इलाज कैसे होगा, जो पे कपड़े नहीं है सोचते हैं यार कपड़े कैसे मैनेज करेंगे, जो जिस पे ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज नहीं सोचते हैं कैसे करेंगे, उनका जीवन कितना कठिन हो रहा है। क्लियर है? तो ये दोनों सिंबल है। इकोनॉमिक ग्रोथ का सीधा सा मतलब ये होता है कि लोगों के जीवन को आसान जो है बनाया जाए। क्लियर है? तो आज से आपको भी इंतजार रहेगा इकोनॉमिक ग्रोथ का, है ना? हाँ जी। मनी फ्लो, मनी फ्लो में क्या होता है, वही चार्ट मैं आपको वापस यहाँ पर रिपीट करूंगा। मनी फ्लो में क्या होता है, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता है। सबसे पहले आ, सबसे पहले शुरुआत एक फर्म से होती है जो कि फैक्टर पेमेंट करते हैं, जो फैक्टर सर्विसेज के बदले पेमेंट होता है तो फैक्टर पेमेंट कहते हैं, like rent, wages, interest and profit. और ये कहाँ जाता है, ये आपका हाउस होल्ड के पास जाता है और हाउस होल्ड क्या करता है, इसको कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर देता है गुड्स एंड सर्विसेज पर। तो money flow refer to flow factor payments from the firm, कहां से स्टार्ट होता है, फर्म से to household for their factor services and corresponding flow consumption expenditure from household to firms. Clear है जी? ऐसे इन द डायग्राम, जैसे आप डायग्राम में इस चीज को आप देख भी पा रहे हैं। क्लियर है जी? और इसी को मनी फ्लो को हम क्या कहते हैं, नॉमिनल फ्लो भी कहते हैं। तो आपका रियल फ्लो को हम फिजिकल फ्लो कहते हैं और मनी फ्लो को हम नॉमिनल फ्लो भी कहते हैं। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? तो आज हमने फ्लो में एक बेसिक सी बातों को हमने पढ़ा, real flow and money flow में मीनिंग, तो it is the flow of the goods and services and money flow में it is the flow of the money between the firms and household. Kind of exchange, it involves the exchange of goods and services, it involves the exchange of money. ठीक है ना? There may be the difficulties of the barter system, एक डिफिकल्टीज आती थी ना भैया, मेरा एग्जांपल था ना वेजिटेरियन का, लेकिन इसमें कोई भी डिफिकल्टीज नहीं आती है। Alternative name, it is known as the physical flow and nominal flow. ये बात समझ में आपको है, क्लियर है? तो बच्चे कई बार हम बड़े एडवांस क्वेश्चन की भी तैयारी करते हैं और करना भी चाहिए हमें, लेकिन पेपर में ट्विस्ट हो जाता है कि पेपर में बड़ा आसान पेपर आ जाता है और हम आसान चीज़ों को नहीं पढ़ते हैं। जैसे कि आ, आप देख सकते हैं अभी आप फाइव सेमेस्टर का एग्जाम आपने दिया, तो उसमें क्या हुआ कि कुछ स्टूडेंट का शायद ऐसा हो सकता है कि वो बड़ा बेसिक सवालों को ये सोच करके ये बेसिक सवाल है तो पेपर में आएगा ही नहीं, अब भाई या तो ये पहले पूछा गया है हमारे अकेडमिक में, ये तो आएगा ही नहीं, लेकिन हुआ क्या, सारा आपका मैक्सिमम चीज़ें आपकी जो है सीधा सीधा उठ करके आपके वहीं से आगे थे, पेपर आसान बनाया था वहीं से उठा के दे दिया। तो कई बार हम बड़े बड़े क्वेश्चन में लगे रहते हैं, पेपर में ये आ जाएगा तो फिर क्या ही कर लोगे आप, इसलिए हमें सब कुछ कवर करना है, ठीक है, बेसिक से एडवांस। क्लियर है जी? तो आज सिंपल इकोनॉमी अजम्पशन, अब देखिएगा नेक्स्ट क्लास में इसको हम कंटिन्यू करेंगे और इकोनॉमी मॉडल में थ्री जो है economy model four economy model को भी लेकर के आऊंगा, जहां पर गवर्नमेंट और लीकेज क्या होता है इस बात को समझेंगे और नोटबंदी का करने का कारण क्या रहा था इस बात को भी हम अच्छे से समझेंगे, चीज़ों को प्रैक्टिकल लाइफ में इस्तेमाल करके पढ़ेंगे, अच्छे से आप समझ पाएंगे। क्लियर है? मिलते हैं फिर हम अगली कक्षा में जी। थैंक यू जी, थैंक यू सो मच।